Welcome all of you on my YouTube channel Economics with Excellence. आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा principle of equi marginal utility. इससे पहले वाली वीडियो में हम जो कार्डिनल का जो कॉन्सेप्ट था वो पढ़ रहे थे और कार्डिनल कॉन्सेप्ट में हमने डिस्कस किया था कि जो डिमिनिशिंग मार्जिनल utility है उस केस में जो कंज्यूमर है वो इक्विलिब्रियम पॉइंट तक कब पहुँचता है और वो किस तरह से अपनी जो दी गई इनकम को जो है वो कमोडिटी पे स्पेंड करता है। इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे कि जो Equi-Marginal Utility का कॉन्सेप्ट है बेसिकली वो डिफाइन क्या करता है और Equi-Marginal Utility को जो है वो Gossen का सेकंड लॉ भी कहते हैं। तो जो Gossen का जो फर्स्ट लॉ था वो था डिमिनिशिंग मार्जिनल utility और जो Equi-Marginal Utility है वो Gossen का सेकंड लॉ है। जो Equi-Marginal Utility का लॉ है उसको कई नामों से जाना जाता है। इसमें से जो मेन uh, इसके जो नेम है वो है the law of substitution, law of maximum satisfaction और Gossen सेकंड लॉ। इसको लॉ ऑफ सब्स्टिट्यूशन इसलिए कहते हैं क्योंकि कोई भी कंज्यूमर जो है अपनी दी गई इनकम में दो वस्तुओं के बीच में सब्स्टिट्यूट कर सकता है। और इसको law of maximum satisfaction इसलिए कहते हैं क्योंकि जो एक कंज्यूमर है वो अपनी दी गई इनकम में उसका जो मेन एम होता है वो मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन अर्न करना होता है। क्योंकि इस नियम में जो इस ये जो नियम है इसमें हम देख रहे हैं कि जो कंज्यूमर है वो रैशनल है, तो इसलिए रैशनल कंज्यूमर क्या करेगा कि दी गई अपनी इनकम में अपनी जो सेटिस्फैक्शन है उसको मैक्सिमाइज करेगा। इस लॉ की ये मान्यता है कि जो कंज्यूमर है उसके पास जो दी गई इनकम है उसको पता है कि वो इनकम वो कहाँ पर खर्च करेगा। और जो कंज्यूमर रैशनैलिटी की यहाँ पर बात है तो रैशनैलिटी का मतलब है कि वो मैक्सिमम अपनी utility या फिर सेटिस्फैक्शन पर लेवल पर वो कैसे पहुंचेगा। जो Equi-Marginal Utility है इसकी प्रॉपर डेफिनेशन बताने से पहले मैं आपको इसको एक छोटे से एग्जांपल के माध्यम से समझाना चाहूँगी। तो मान लीजिए कि कोई जो दो वस्तुएँ हैं, एक वस्तु है x और दूसरी वस्तु है y, और जो इन वस्तुओं के ऊपर कंज्यूमर को जो है वो इनकम स्पेंड करनी है जो कि इक्वल हो। अब इन वस्तुओं पर जो कंज्यूमर का बिहेवियर है वो कैसे निर्धारित होगा कि इन वस्तुओं से उस कंज्यूमर को यूटिलिटीज कितनी प्राप्त हो रही हैं, और सेकेंडली है कि उस पर्टिकुलर जो दो वस्तुएँ हमने मानी है उनकी प्राइजेस क्या-क्या हैं। इसी के आधार पर कंज्यूमर जो है वो अपनी जो सेटिस्फैक्शन लेवल है उसको निर्धारित करता है।
इस एग्जाम्पल को समझने के बाद हमें थोड़ी बहुत इसकी क्लैरिटी हो गई है कि जो Equi-Marginal Utility का कॉन्सेप्ट है वो बेसिकली बता क्या रहा है। तो इसकी जो डेफिनेशन है, प्रॉपर डेफिनेशन जो आपको इसमें जो Equi-Marginal Utility का कॉन्सेप्ट है उसको क्लैरिफाई करेगी, तो वो जो डेफिनेशन है वो इस तरह से है। The law of equi-marginal utility states that consumer will distribute his money income between the goods in such a way that the utility derived from the last rupee spent on each good is equal. अर्थात कि जो कोई कंज्यूमर है वो अपनी दी गई जो उसकी इनकम है, उसके पास जितनी भी अवेलेबल इनकम है वो वस्तुओं पर इस तरह से खर्च करेगा कि जो उसकी जो utility है, जो वो उसको लास्ट रुपया खर्च करने से मिल रही है उन दो वस्तुओं पर, वो जो है वो इक्वल होगी। इसको और सिंप्लीफाई करते हैं थोड़ा सा कि जो कंज्यूमर की जो गिवन इनकम है वो दोनों वस्तुओं पर इस तरह से खर्च करेगा कि उन दोनों वस्तुओं से मिलने वाली जो utility है वो इक्वल होगी। जो दोनों जो वस्तुओं पे वो खर्च कर रहा है उन दोनों वस्तुओं की जो utility है वो उसके लास्ट रुपीज खर्च जब वो करेगा तो उन दोनों वस्तुओं की जो utility है वो इक्वल होगी। In other words, consumer is in equilibrium position when marginal utility of money expenditure on each good is the same. जो ये चीज़ मैंने आपको समझाई है उस चीज़ को हम सिंप्लीफाई करके इक्वेशंस के रूप में समझेंगे, फिर उसके बाद जो टेबल्स एंड डायग्राम्स है उसके, उसकी हेल्प से समझेंगे ताकि इसको अंडरस्टैंड करने में ज़्यादा दिक्कत ना आए। As I said, consumer is in equilibrium position when marginal utility of money expenditure on each good is the same. तो इसी चीज को जब हम एक इक्वेशन के रूप में लिखेंगे तो वो इस तरह से होगी कि जो मार्जिनल utility ऑफ मनी है वो marginal utility of X good और उसी वस्तु की जो प्राइस है उसके इक्वल होगी। अब इसकी नेक्स्ट स्टेज है कि जो ये जो स्टेज है इसकी जो सब्सटीट्यूशन इफेक्ट को भी बताती है। तो इस स्टेज में है कि जब कंज्यूमर है वो अपनी दी गई इनकम में दो वस्तुओं को खरीदता है, ठीक है, दो वस्तुओं की जो खरीद, खरीदने की जो स्थिति है वो इस इक्वेशन में बताई गई है। एक रैशनल कंज्यूमर का जो सेटिस्फैक्शन लेवल है वो उस समय आएगा जब वो दो वस्तुओं पर किए गए अपने एक्सपेंडिचर की जो utility है उसको इक्वल करेगा। और ये जो इसको जो जब हम इक्वेशन के रूप में लिखेंगे तो वो एम यू, एम यू जो मार्जिनल utility उसको एक कमोडिटी से मिल रही है, वो दूसरी जो मार्जिनल utility उसको दूसरी कमोडिटी से मिल रही है, वो दोनों जो यूटिलिटीज हैं आपस में वो इक्वल होनी चाहिए।
अब मान लीजिए कि जो इक्विलिब्रियम की स्टेज है वो नहीं आती है, जो M U X over P X है वो M U Y over P Y के इक्वल नहीं होता है। तो इसमें से हम कोई भी एक कंडीशन चूज कर लेंगे जब M U X P X जो है वो ज़्यादा होता है M U Y P Y से। उस स्थिति में जो कंज्यूमर है वो एक्स वस्तु को सब्सटीट्यूट करेगा फॉर द गुड वाई। तो ये स्थिति जो है वो क्यों होगी? जब एक्स वस्तु जो है वो ज़्यादा होगी वाई से, तो इस केस में जो कंज्यूमर है वो सब्सटीट्यूट करेगा, मतलब एक्स वस्तु का वो जो है वो कंजम्पशन नहीं करेगा, वो वाई पे जाएगा। इसका सीधा साधा कारण ये है कि जो एक्स वस्तु की कीमत है, हमें जो कीमत की, जो किसी वस्तु की कीमत है उसको भी ध्यान में रखना है। उस स्थिति में जो एक्स वस्तु की कीमत है वो ज़्यादा हो जाएगी और एक्स वस्तु की कीमत ज़्यादा होने के कारण कोई भी जो रैशनल कंज्यूमर है वो कम कीमत वाली वस्तु पे जाना स्टार्ट कर देगा। तो कम कीमत वाली जो यहाँ पे वस्तु है वो वाई है, इसलिए जो कंज्यूमर है वो सब्सटीट्यूट करेगा वस्तु वाई को और जो वाई है उसको ज़्यादा वो प्रेफर करेगा अपनी आने वाली जो कंजम्पशन है। उस स्थिति में जो कंज्यूमर है वो इक्विलिब्रियम पॉइंट पे पहुंचेगा। फिर सब्सटीट्यूशन इफेक्ट की वजह से जो एक्स वस्तु की मार्जिनल utility है वो गिर जाएगी और जो वाई वस्तु की मार्जिनल utility है वो इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि जो एक रैशनल कंज्यूमर है वो सब्सटीट्यूशन के बाद वाई वस्तु को प्रेफर करेगा। बट ये जो स्थिति है ये कब तक चलेगी? एक जो कंज्यूमर है वो कब तक किसी वस्तु का सब्सटीट्यूट करता जाएगा? ये स्थिति हम डिटरमाइन करेंगे कि जो कंज्यूमर है उसकी जो मनी इनकम है वो कितनी है, या फिर कंज्यूमर के पास मनी इनकम का कितना साइज है, उस पर ये निर्भर करेगा कि वो अपने जो उसको पसंद है वस्तु उसको कब तक परचेज करेगा। ये उसकी मनी इनकम बताएगी। कोई भी जो रैशनल कंज्यूमर है वो किसी भी वस्तु को तब तक उपभोग करेगा जब तक उसकी मनी इनकम उसको अलाउ करती है, या फिर उसके पास जितनी भी इनकम है उस ही लेवल तक वो किसी वस्तु का कंज्यूम करेगा। इस स्थिति में जो इक्वेशन बनती है हमारे पास वो है marginal utility of X is equal to marginal utility of Y. और इन्हीं दोनों यूटिलिटीज के साथ साथ जो कंज्यूमर की जो मनी इनकम है वो भी इनके इक्वल होनी चाहिए। इसी लेवल पर जब एक रैशनल कंज्यूमर का जो वो जो है वो सेटिस्फैक्शन लेवल आता है। हमने consumer equilibrium single commodity case में देख लिया, टू कमोडिटी केस में देख लिया, अब हम consumer equilibrium more than two commodities के केस में देखेंगे। जब कोई उपभोक्ता दो से ज़्यादा वस्तुओं को परचेज करने की क्षमता रखता हो, उस समय कंज्यूमर एक रैशनल कंज्यूमर जो है वो इक्विलिब्रियम पॉइंट पर कब होगा।
सो, अगर दो से ज़्यादा कोई वस्तु जो कोई उपभोक्ता है वो दो से ज़्यादा वस्तुएँ खरीदना चाहता है तो वो इक्विलिब्रियम सिचुएशन में उस समय होगा जब सभी वस्तुओं की जो मार्जिनल यूटिलिटीज हैं वो उसकी मनी इनकम के जो है वो बराबर होंगी। उसी समय पर जो एक रैशनल कंज्यूमर है वो इक्विलिब्रियम पॉइंट पर पहुंचेगा। इसी को सिंप्लीफाई करने के लिए हम इसमें जो टेबल है उसकी हेल्प से जो मार्जिनल यूटिलिटीज हैं उसको डिटरमाइन करेंगे। इस टेबल में जो एक्स वस्तु की जो प्राइस है वो दो रुपये दी गई है और वाई वस्तु की जो प्राइस है वो तीन रुपये दी गई है। यूनिट्स में इसकी जो यूनिट्स है वो one two three four five six तक ली गई हैं और एक्स वस्तु की जो मार्जिनल utility है वो twenty eighteen sixteen fourteen twelve और टेन ली गई है। और मार्जिनल यूटिलिटीज ऑफ़ वाई जो है वो twenty four twenty one eighteen fifteen और नाइन और थ्री ली गई हैं। जो यहाँ पर यूटिल्स लिखा है, ये इसकी जो मेज़रमेंट की जो यूनिट है, utility की जो मेजर की यूनिट है उसको यूटिल्स में लिखा जाता है। सो, इन सभी जो मार्जिनल utility ऑफ़ एक्स जो है उसकी प्राइस हमने दो ले ली है और जो मार्जिनल utility ऑफ़ वाई है उसकी जो प्राइस है हमने तीन ली है। So marginal utility of money expenditure को हम उस समय निकाल सकते हैं जब हम मार्जिनल utility ऑफ़ एक्स को प्राइस ऑफ़ एक्स से डिवाइड करेंगे और marginal utility Y of Y को हम प्राइस ऑफ़ वाई से डिवाइड करेंगे। उस स्थिति में जो है वो हमारे पास मनी एक्सपेंडिचर की जो रेशियो है वो निकल जाएगी और इससे हम आगे जो टेबल है वो डिफाइंड कर सकते हैं और इससे ही हमारा जो डायग्राम है वो डिफाइंड होता है। Marginal utility of money expenditure को हम डिफाइन करेंगे जब हम मार्जिनल utility ऑफ़ एक्स को प्राइस ऑफ़ एक्स से डिवाइड करेंगे और मार्जिनल utility ऑफ़ वाई को प्राइस ऑफ़ वाई से डिवाइड करेंगे। और जब हम एक्स वस्तु को उसकी प्राइस से डिवाइड करेंगे तो इसमें जो हमारे पास मनी एक्सपेंडिचर है वो ten nine eight seven six और फाइव आ जाएगा। और उसी के साथ साथ जब हम मार्जिनल utility ऑफ़ वाई को इसकी प्राइस से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो eight seven six five three one का जो है वो मनी एक्सपेंडिचर आ जाएगा। इसी टेबल को हम डायग्राम के रूप में दिखाएँगे और समझेंगे कि इसमें जो प्रॉफिट और लॉस की स्थिति है वो कब है और एक जो रैशनल कंज्यूमर है उसका इक्विलिब्रियम पॉइंट कहाँ पर है। तो डायग्राम में जाने से पहले यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर मार्जिनल utility ऑफ एक्स वस्तु के केस में जब कंज्यूमर जो है किसी वस्तु की जो है वो सिक्स यूनिट का उपभोग करेगा तो जो उसकी मार्जिनल utility है एक्स वस्तु की जो मार्जिनल utility है वो फाइव होगी। और ये इक्वल कब होगी? जब वो अगली वस्तु के मतलब marginal utility of Y, it means कि वाई वस्तु के जब वो फोर यूनिट्स को कंज्यूम करेगा तब जो उसकी जो मार्जिनल utility है वो फाइव है। तो इसका मतलब है कि जो एक्स वस्तु की जब सिक्स यूनिट्स कंज्यूम करेगा और वाई वस्तु की जब वो फोर यूनिट्स कंज्यूम करेगा तब जो वो मार्जिनल utility जो है वो X is equal to marginal utility of Y होगी। मतलब दोनों से मिलने वाली जो मार्जिनल यूटिलिटीज हैं वो इक्वल हो जाएँगी। तो एक्स वस्तु के केस में जब वो छह वस्तु को उपभोग करेगा और वाई वस्तु के केस में वो जब चार यूनिट्स का उपभोग करेगा तो उस समय जो एक रैशनल कंज्यूमर है वो इक्विलिब्रियम पॉइंट पे पहुंचेगा। तो इसी टेबल को जो है अगर हम डायग्राम के माध्यम से समझेंगे तो इसको समझने में और ज़्यादा आसानी होगी। इस डायग्राम में दिखाया गया है कि जो कंज्यूमर है वो एक्स वस्तु की छः यूनिट्स को जो है वो परचेज करेगा और वाई वस्तु के फोर यूनिट्स को जब वो परचेज करेगा तो वो इक्विलिब्रियम सिचुएशन में आ जाएगा जो कि पॉइंट फाइव है। सपोज कि अगर कोई कंज्यूमर है वो किसी भी एक यूनिट जो एक्स कमोडिटी है उसकी एक यूनिट कम कंज्यूम करता है और वाई वस्तु की एक यूनिट जो है वो ज़्यादा कंज्यूम करता है। ऐसा करने से उसकी जो टोटल utility है उस पर इफेक्ट पड़ेगा और जो उसकी टोटल utility है वो इक्वल नहीं रहेगी और उसकी जो टोटल utility है वो कंटिन्यूसली डिक्लाइन होती चली जाएगी। इस डायग्राम में हम देख सकते हैं कि जब कंज्यूमर जो है वो एक एक्स्ट्रा यूनिट को जो है वो परचेज करेगा तब वो जो है वो लॉस की स्थिति में चला जाएगा। इट मीन्स कि जब वो एक्स वस्तु की छः यूनिट्स खरीदेगा तो वो लॉस की स्थिति में चला जाएगा, जो कि इस शेडेड एरिया में आप देख सकते हैं। कमोडिटी वाई के केस में हमने कंज्यूमर का जो इक्विलिब्रियम था वो डिटरमाइन किया था कि जब कोई कंज्यूमर किसी वस्तु की जो है वो चार यूनिट्स का जो है वो उपभोग करेगा उस समय उसका जो सेटिस्फैक्शन लेवल है वो फाइव पे होगा। जो डायग्राम बी है उसमें दिखाया गया है कि अगर कोई कंज्यूमर जो है वो किसी वस्तु की वाई वस्तु की जो फाइव यूनिट्स है उनका उपभोग करेगा तो वो गेन की स्थिति में जाएगा। तो इन डायग्राम्स में गेन और लॉस के जो कॉन्सेप्ट हैं utility के वो दिखाए गए हैं। आई होप कि आपको ये डायग्राम जो है वो समझ आया होगा।
इस लॉ की जो कुछ एक लिमिटेशन है उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट इसमें लिमिटेशन है कि not applicable in real life. ये जो Equi-Marginal Utility का जो कॉन्सेप्ट है ये रियल लाइफ में एप्लीकेबल नहीं है। ये इसलिए नहीं है क्योंकि इस लॉ को जो एप्लीके-, अप्लाई करने से पहले एक कंज्यूमर को अपने माइंड में ये बात सोचनी पड़ती है कि उसकी जो मार्जिनल utility है वो कितनी होगी। मतलब मार्जिनल utility को उसको मेजर करना पड़ता है जो कि रियल लाइफ में पॉसिबल नहीं है। इसमें एक अजम्पशन ली गई थी कि जो, अ, मार्जिनल utility ऑफ मनी है वो मेजर करती है utility को, जो मनी है वो utility को मेजर करती है, और ये जो अजम्पशन है ये रॉन्ग प्रूफ होती है। ये इसका कारण ये है कि जो मेजरमेंट है utility की वो पॉसिबल नहीं है। सो, जो utility है उसको मेजर नहीं किया जा सकता है, किसी भी पर्टिकुलर फॉर्म में utility को मेजर नहीं किया जा सकता है। जो utility है ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है या फिर एक फीलिंग है जिसको हम सिर्फ फील कर सकते हैं, इसको मेजर नहीं कर सकते। सो, मैं आशा करती हूँ कि आपको जो ये Equi-Marginal Utility का कॉन्सेप्ट है वो समझ आया होगा। So thank you for watching my video. So अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और थैंक यू।